नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 22 September 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज चार इश्यूज हमें डिस्कस करने हैं। वैसे तीन आज हम डिस्कस करेंगे और एक इशू लेबर बिल से संबंधित ये हम कल डिस्कस करेंगे। तीन इशू आज हम कौन-कौन से डिस्कस करेंगे? सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे जो इंडिया और चाइना के रिलेशंस में खटास है, इसका क्या इंडिया और रशिया रिलेशंस पर इंपैक्ट पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे पॉइंट ऑफ ऑर्डर से संबंधित और तीसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे अब्राहम अकॉर्ड का क्या असर पड़ेगा इंडिया पर। लास्ट में एथिक्स का एक छोटा सा पोर्शन। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इंडिया और चाइना के रिलेशंस जो पिछले कुछ समय में काफ़ी खराब हुए हैं, क्या इसका इंपैक्ट इंडिया रशिया रिलेशंस पर पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा, इससे संबंधित है। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। हर्ष वी पंत और निवेदिता कपूर के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। हाल ही में क्या हुआ, 15 September से लेकर 26 September के बीच एक मिलिट्री एक्सरसाइज ऑर्गेनाइज होनी थी जिसका नाम था कैवकाज 2020 या फिर कोकसस 2020। इस एक्सरसाइज में एससीओ यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर कंट्रीज ने हिस्सा लेना था, बट इंडिया ने इस एक्सरसाइज में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया। वैसे इंडिया की तरफ से रीजन ये दिया गया कि भैया कोविड नाइन्टीन है तो हम इस मिलिट्री एक्सरसाइज में हिस्सा नहीं लेंगे, लेकिन एक्चुअल जो रीजन था वो ये था कि फिलहाल इंडिया और चाइना के बीच में टेंशन्स हैं और इंडिया अभी फिलहाल ऐसी कोई मिलिट्री एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता जिसमें चाइना भी हो। देखो, इससे पहले भी कुछ ऐसा हुआ था जिसे लगा कि शायद इंडिया चाइना के खराब रिलेशंस का इंपैक्ट इंडिया रशिया रिलेशंस पर पड़ रहा है। पहले क्या हुआ, जून में जब देखो आरआईसी ग्रुप की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई, आरआईसी में तीन देश शामिल हैं, रशिया, इंडिया और चाइना। इन तीन देशों के फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई और इस मीटिंग के खत्म होने के बाद कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं हुई। तो ऐसा लगा कहीं ना कहीं डिफरेंसेस हैं तीन देशों के बीच, इसीलिए मीटिंग के खत्म होने के बाद कोई भी जो फाइनल स्टेटमेंट है वो जारी नहीं हुई। बट देखो, ये सब स्टोरी की सिर्फ एक साइड है। बेशक इंडिया और चाइना के बीच में टेंशन्स हैं, लेकिन अभी तक रशिया ने किसी भी देश की साइड नहीं ली है। इंडिया और चाइना के बीच टेंशन्स को कम करने के लिए रशिया चुपचाप डिप्लोमेटिक रोल प्ले कर रहा है। और रशिया में जून में जब seventy fifth victory day parade organise हुई थी तो उसमें हिस्सा लेने के लिए भारत के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह गए थे कोविड नाइन्टीन के बावजूद।
इवन अभी कुछ दिनों पहले 4 September को फिर से defence minister Rajnath Singh Russia की यात्रा पर गए और उसी मौके पर चाइना के डिफेंस मिनिस्टर के साथ भी हमारे डिफेंस मिनिस्टर की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि रशिया ने इस मीटिंग को फैसिलिटेट किया हो। इन विजिट्स के दौरान डिटेल डिस्कशन हुई रशियन काउंटर पार्ट्स के साथ, कैसे इंडिया रशिया रिलेशनशिप को आगे ले जाया जाए, खास करके डिफेंस रिलेशनशिप। चर्चा इस बात पे हुई कि इंडिया की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, कैसे रशिया उन डिफेंस रिक्वायरमेंट्स को जल्द से जल्द पूरा करेगा। इवन देखो, हाल ही में इंद्र जो मिलिट्री एक्सरसाइज रेगुलरली इंडिया और रशिया के बीच ऑर्गेनाइज होती है, वो भी ऑर्गेनाइज हुई। कहाँ पर? इंडियन ओशन में काफ़ी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, अंडमान और निकोबार आइलैंड्स के पास ये इंद्र मिलिट्री एक्सरसाइज ऑर्गेनाइज हुई। इसके अलावा हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर वो भी ब्रिक्स की फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए 4 September को रशिया में गए और इसी मौके पे चाइना के विदेश मंत्री के साथ भी हमारे विदेश मंत्री की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई। इवन नवंबर में एससीओ के हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की जो मीटिंग ऑर्गेनाइज होगी वो इंडिया में हो सकती है, इंडिया उस मीटिंग को होस्ट कर सकता है। तो ये दूसरी साइड है। पहले हमने डिस्कस की पहली साइड, किस प्रकार से इंपैक्ट पड़ रहा है <coughs> सॉरी खराब होते इंडिया चाइना रिलेशंस का इंडिया रशिया रिलेशंस पर। दूसरी साइड ये कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है, इंडिया और रशिया के जो रिलेशंस हैं वो ठीक ठाक चल रही हैं। तो राइटर अब एनालाइज करते हैं चैलेंजेस क्या क्या हैं इंडिया रशिया रिलेशंस में और कैसे उन चैलेंजेस को एड्रेस करने का प्रयास इंडिया कर रहा है। मतलब इंडिया के रशिया के साथ रिलेशंस खराब ना हो, इसको इंश्योर करने के लिए इंडिया कैसे प्रयास कर रहा है। पहले बात करते हैं चैलेंजेस की। देखो, ये जो मल्टीलेटरल फोरम्स होते हैं ना, जैसे एससीओ या फिर ब्रिक्स, इनमें मेंबर कंट्रीज आके मिलते हैं और डिसाइड करते हैं मतलब कौन-कौन से इश्यूज पर चर्चा होगी। अगर देखो डिफरेंसेस ज़्यादा हैं, मान लीजिए इंडिया, चाइना, रशिया तीनों मेंबर हैं ब्रिक्स के भी और एससीओ के भी। अब मान लीजिए इंडिया बोलता है ब्रिक्स की मीटिंग में कि इस इशू पर चर्चा होनी चाहिए कि कैसे कुछ देश एक्सपेंशनिज्म की पॉलिसी अपना रही हैं। चाइना कहता है नहीं, इस इशू पर चर्चा नहीं होनी चाहिए, इकोनॉमी पर चर्चा होनी चाहिए। तो अब रशिया के ऊपर धर्म संकट पैदा हो जाएगा, किसका साथ दें? मतलब रशिया क्या बोलेगा? क्या चाइना के कहने पर इकोनॉमिक इश्यूज को डिस्कस करने के लिए अपना समर्थन देगा या फिर इंडिया के कहने पर एक्सपेंशनिज्म की जो पॉलिसी कुछ देश अपना रहे हैं उस इशू पर चर्चा करने के लिए अपना समर्थन देगा? मतलब कौन सा इशू डिस्कस होना चाहिए इस मुद्दे पर रशिया इंडिया का साथ देगा या फिर चाइना का साथ देगा? काफी बार ऐसी दिक्कतें आ जाती हैं मल्टीलेटरल फोरम्स में।
दूसरा जो चैलेंज है वो ये है क्वाड। क्वाड में देखो चार देश हैं, जापान है, यूएसए है, ऑस्ट्रेलिया है, इंडिया है। अब जब से इंडिया और चाइना के बीच रिलेशंस खराब हुए हैं तो क्वाड की एक्टिविटीज पहले के कंपैरिजन बढ़ गई हैं। अगर यूं बोले बिल्कुल ही क्वाड ने मिलिट्री रोल अपना लिया है तो ये तो गलत होगा, लेकिन पहले ठंडे बस्ते में था, इंडिया थोड़ा सा रिलेक्टेंट था, इंडिया नहीं चाहता था कि चाइना रशिया इन देशों को ऐसा लगे कि इंडिया ने यूएसए के ग्रुप को ज्वाइन कर लिया है, इसीलिए क्वाड पे इंडिया आज के समय में ज़्यादा फोकस कर रहा है। मतलब ऐसा इंडिया नहीं चाहता था सिग्नल जाए, बट जैसे ही रिलेशंस खराब हुए, हमारे जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं विपिन रावत, उन्होंने क्वाड का समर्थन किया, उन्होंने कहा ये एक अच्छा आइडिया है। तो कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं ये देखो क्या अपने आप में कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं है, क्योंकि देखो रशिया भी क्वाड को नहीं पसंद करता है। रशिया को यह लगता है क्वाड जो है वो कुछ देशों को काउंटर करने के लिए है, खास करके चाइना को। लेकिन इंडिया ने रशिया को एश्योर करने के लिए, इवन चाइना को भी, चाइना के कंसर्न्स को एड्रेस करने के लिए स्टेटमेंट दी थी हमारे विदेश मंत्री ने कि देखो अगर कोई एक देश दूसरे देश के साथ एंगेज करता है तो इसका मतलब वो जीरो सम गेम नहीं है। जीरो सम गेम का मतलब, जीरो सम गेम का मतलब ये है एक का फायदा दूसरे का नुकसान। मान लीजिए तीन देश हैं ए बी सी, अगर ए के दोस्ती बी के साथ बढ़ती है तो इसका मतलब यह नहीं है कि ए की दोस्ती जो है सी के साथ घटेगी। अगर ऐसा होता है कि ए की बी के साथ दोस्ती बढ़ती है तो मतलब ए और सी की दोस्ती घटेगी, तो मतलब ये जीरो सम गेम है। तो हमारे विदेश मंत्री ने कहा बेशक इंडिया की यूएसए के साथ रिलेशनशिप मजबूत हो रही है, बट इसका मतलब यह नहीं कि उतनी ही जो दोस्ती है रशिया के साथ कमजोर हो रही है, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब इंडिया ने यह कन्विंस कराने की कोशिश की है कि इंडिया के हर एक देश के साथ जो रिलेशन है वो आइसोलेशन में है। हालांकि देखो प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है, बट ये कहने की बात है कि अगर इंडिया के एक देश के साथ रिलेशन खराब हो रहे हैं, फॉर एग्जांपल चाइना के साथ, तो इसका इंपैक्ट रशिया के साथ नहीं पड़ेगा। इवन अगर चाइना और रशिया के साथ रिलेशन, मतलब चाइना और रशिया के रिलेशंस मजबूत हो रहे हैं तो इसका असर भी इंडिया रशिया रिलेशन पर नहीं पड़ेगा। ऐसा इंडिया ने कन्विंस कराने की कोशिश की, ऐसे इंडिया ने सिग्नल दिए। देखो पिछले कुछ समय में इंडिया और रशिया ने काफी कोशिश की है रिलेशंस को सुधारने की, खास करके 2018 में सोची इनफॉर्मल समिट ऑर्गेनाइज हुआ था, उसके बाद से इंडिया और रशिया के बीच काफी कोऑपरेशन देखने को मिल रहा है। 2018 से पहले थोड़े से रिश्ते मतलब खराब तो नहीं कह सकते, लेकिन कंसर्न्स आ गए थे रिश्तों में, क्योंकि रशिया को यह लगने लगा था कि इंडिया चाइना के करीब जा रहा है। इंडिया ने रशिया से हथियार इंपोर्ट करना भी बंद कर दिया है, काफ़ी कम कर दिया है, बंद तो नहीं मतलब कम कर दिया है। तो फिर रशिया को थोड़ा बुरा लगने लगा था, इसलिए रिश्तों में खटास आई थी। बट जब 2018 में ये सोची इनफॉर्मल समिट ऑर्गेनाइज हुआ, तब से लेके अच्छा कोऑर्डिनेशन देखने को मिल रहा है। जैसे डिफेंस में इवन यूएसए के मना करने के बावजूद इंडिया रशिया से S four hundred missile defence system purchase कर रहा है। और Central Asia, Afghanistan, West Asia में प्रमुख इश्यूज पर इंडिया रशिया के साथ कंसल्ट करता है। देखो, इंडिया और रशिया दोनों प्राग्मेटिक प्लेयर्स हैं, दोनों इस बात को रिकॉग्नाइज करते हैं कि इंडिया के भी और रशिया के भी अलग अलग देशों के साथ रिश्ते हो सकते हैं, बट दोनों इस बात को भी रिकॉग्नाइज करते हैं कि ऐसा नहीं है कि दूसरे देशों के साथ जब इंडिया के रिश्ते होंगे या फिर रशिया के भी दूसरे देशों के साथ रिश्ते अच्छे होंगे तो इसका इंपैक्ट बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा इंडिया रशिया रिलेशन पर। ऐसा भी दोनों देश रिकॉग्नाइज करते हैं। इंपैक्ट तो पड़ेगा, लेकिन कोशिश की जाएगी उस इंपैक्ट को कम से कम किया जाए। देखो, मेन जो दिक्कत है वो है चाइना के राइज की। जैसे ही चाइना राइज हो रहा है ना, पूरा बैलेंस ऑफ पावर चेंज हो रहा है और इसी चेंज होते बैलेंस ऑफ पावर के कारण रशिया और चाइना के रिश्ते बहुत मजबूत हो गए हैं। इसका मेन रीजन यूएसए भी है। 2014 के बाद से ही, जब से यूएसए ने 2014 में रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं, तब से रशिया चाइना के बहुत करीब चला गया है, क्योंकि रशिया को अपनी गैस बेचनी है, ऑयल बेचना है। अब वेस्टर्न कंट्रीज नहीं खरीदेंगे तो कौन खरीदेगा? चाइना खरीद रहा है, तो इसलिए रशिया की चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी बढ़ती जा रही है। बट देखो, यूएसए चाइना को रिविजनिस्ट पावर मानता है। रिविजनिस्ट पावर वो पावर्स होती हैं जो वर्ल्ड ऑर्डर को चेंज करना चाहती हैं। यूएसए देखो स्टेटस को पावर है। यूएसए चाहता है जैसा वर्ल्ड ऑर्डर अभी है फिलहाल वैसा ही होना चाहिए, हमारी हेगमनी है वर्ल्ड के ऊपर, हेगमनी बरकरार रहनी चाहिए। बट चाइना को ये लगता है कि यूएसए को रिप्लेस करके हम सुपर पावर बने, तो चाइना रिवीजन चाहता है वर्ल्ड ऑर्डर में। लेकिन रशिया को ऐसा लगता है कहीं यूएसए की जो ये नीति है रशिया को भी ना कंटेन कर ले, मतलब रशिया को ट्रस्ट नहीं है यूएसए के ऊपर। इसीलिए इंडिया रशिया को विश्वास दिलाना चाहता है कि इंडिया और दूसरे इंडिया के लाइक माइंडेड कंट्रीज की जो इंडो पैसिफिक रणनीति है वो रशिया के अगेंस्ट नहीं है। जैसे प्रधानमंत्री मोदी ने एक स्टेटमेंट दी थी कि इंडिया की जो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है ये लिमिटेड मेंबर्स का क्लब नहीं है, मतलब क्वाड की तरफ इशारा करते हुए बोला गया था कि ये लिमिटेड मेंबर्स का क्लब नहीं है कि इसमें चार ही देश रहेंगे। इवन प्रधानमंत्री मोदी ने 2019 में रशिया के फार ईस्ट शहर व्लादिवोस्तोक में विजिट किया ताकि इस रीजन में डेवलपमेंट लाई जा सके।
एक प्रकार से व्लादिवोस्तोक को आप यूरेशिया और इंडो पैसिफिक का कन्फ्लुएंस कह सकते हो। ये कोशिश थी एक प्रकार से रशिया को विश्वास दिलाने की कि इंडो पैसिफिक जो स्ट्रेटजी है, जो रणनीति है, वो आपके अगेंस्ट नहीं है। फाइनल वर्ड्स में देखो, मतलब वे फॉरवर्ड में ये कहा जाता है, अगर देखो पूरा वर्ल्ड दो ग्रुप्स में डिवाइड होता है, एक तरफ चाइना और चाइना के मित्र देश और दूसरी तरफ यूएसए और यूएसए के एलाई कंट्रीज, तो इससे इन दोनों को नुकसान होगा, इंडिया को भी रशिया को भी। क्यों? क्योंकि देखो इंडिया यूएसए का चेला बन के नहीं रहना चाहता, मतलब ऐसा नहीं चाहता कि यूएसए की बात इंडिया को माननी पड़े, यूएसए के हिसाब से इंडिया अपनी फॉरेन पॉलिसी डिसाइड करे, ऐसा इंडिया बिल्कुल नहीं चाहता। इंडिया अपनी फॉरेन पॉलिसी में चाहता है स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी, मतलब अपने आप से अपनी फॉरेन पॉलिसी डिसाइड करे अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए। उसी प्रकार से रशिया भी चाइना का जूनियर पार्टनर नहीं बन के रहना चाहता, तो इसलिए वर्ल्ड अगर दो ग्रुप्स में डिवाइड होगा तो दोनों को नुकसान होगा, इंडिया को भी रशिया को भी। तो ग्लोबल ऑर्डर जो है वो इवोल्व हो रहा है। बिल्कुल सेम फॉरेन पॉलिसी रशिया और इंडिया फॉलो करें ये तो मुश्किल है, बट हाँ इतना जरूर है वर्ल्ड ऑर्डर में जो जो चेंजेस आ रहे हैं उसका असर इंडिया रशिया रिलेशन पर नहीं पड़ना चाहिए, ये दोनों देश मिलकर इंश्योर करें। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। चाइना के साथ खराब होते रिलेशंस का इंपैक्ट पड़ेगा इंडिया रशिया रिलेशंस पर या फिर नहीं पड़ेगा। चलते हैं आगे। Next article point of order के बारे में है। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले मुझे आप एक बात बताइए, पॉइंट ऑफ ऑर्डर, ये आर्टिकल सॉरी इस आर्टिकल का जो शीर्षक है इसका मतलब क्या है? पॉइंट ऑफ ऑर्डर का क्या मतलब है? पॉइंट ऑफ ऑर्डर का मतलब देखो ये है, जब हाउस की वर्किंग चल रही है ना, तो इसी बीच कोई भी मेंबर खड़ा हो सकता है और बता सकता है कि वर्किंग में हाउस के कंडक्ट होने का ये जो रूल है वो वायलेट हुआ है, मतलब रूल के अगेंस्ट हाउस ने काम किया है, ऐसी आवाज़ कोई भी मेंबर रेज कर सकता है, तो इसे कहा जाता है पॉइंट ऑफ ऑर्डर। अभी फिलहाल कंटेक्स्ट ये है, फार्म संबंधित जो बिल्स हैं जिनको लेके फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनको लेके राज्यसभा में वोटिंग होनी थी। अब राज्यसभा में वोटिंग देखो दो प्रकार से हो सकती है, आपको भी पता है। एक तो सीधा राज्यसभा की जो चेयरमैन या फिर वाइस चेयरमैन जो भी सीट पर हैं वो चर्चा के बाद मेंबर से पूछें जो बिल के पक्ष में हैं वो बोले आए, तो कुछ जो मेंबर्स हैं वो आए बोलते हैं, और जो बिल के विरोध में हैं वो बोले ने या फिर नो, तो जो बिल के विरोध में है वो मेंबर्स नो बोलते हैं। तो इसके बेस पे चेयरमैन जो है वो बोल सकते हैं बिल पास्ड।
लेकिन देखो, अगर एक भी मेंबर ये कह देता है कि नहीं आप वोटिंग की रिकॉर्डिंग करवाइए ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर की सहायता से, इसमें क्या होता है, इसमें देखो बटन दबाना पड़ता है, मतलब मशीन की सहायता से वोट देना पड़ता है और रिजल्ट इस प्रकार से सीधा सीधा आ जाता है कि 100 लोगों ने बिल के पक्ष में वोट दिया, 75 लोगों ने बिल के खिलाफ वोट दिया, ऐस इस प्रकार से डिजिटली रिजल्ट आ जाता है। तो अगर एक भी मेंबर मांग करता है कि आप वोट्स को रिकॉर्ड करवाइए, तो चेयरमैन जो हैं इस बात को मान लेते हैं और इसी प्रकार से वोट्स की रिकॉर्डिंग होती है। बट देखो सैटरडे को ऐसा नहीं हुआ। काफ़ी सारे मेंबर्स मांग करने लगे, वोल के पास वो आ गए थे, डिमांड करने लगे थे कि वोट्स की रिकॉर्डिंग करवाई जाए, वॉइस वोट से नहीं पता लग रहा है कि बिल पास हुआ है या फिर नहीं हुआ है। बट जो चेयरमैन थे उस समय, जो उपसभापति हैं वो पीठ पर थे, वो चेयर पर बैठे थे, उन्होंने इनकार कर दिया और उन्होंने रीजन ये दिया कि इतना ज़्यादा हंगामा मेंबर्स कर रहे थे, मैंने तेरह बार उनको बोला कि आप अपनी सीट पर बैठ जाइए, मेंबर्स अपनी सीट पर नहीं बैठे, इसी वजह से जो ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर है उसकी सहायता से वोट्स की रिकॉर्डिंग नहीं करवाई जा सकी। बट देखो आर्टिकल में यह कहा जाता है, ये देखो गलत है, क्योंकि हंगामा तभी स्टार्ट हुआ था क्योंकि मेंबर्स मांग कर रहे थे कि ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर की सहायता से वोटिंग करवाई जाए, बट चेयरमैन बात को नहीं मान रहे थे, इसी वजह से मेंबर्स ने हंगामा स्टार्ट किया। अगर हंगामा ही एक रीजन है, मतलब हाउस जो है वो ऑर्डर में नहीं है, यही एक रीजन है, तो फिर इसी डिसऑर्डर में तो बिल भी पास हो गया। मतलब चेयरमैन ने इसी डिसऑर्डर में यह कह दिया कि बिल पास्ड एमिड डिन, मतलब शोरगुल के बीच जो बिल है वो पास हो गए हैं। मेंबर्स ये भी डिमांड कर रहे थे कि इन बिल्स को अभी ना पास किया जाए, पार्लियामेंट्री सिलेक्ट कमेटी के पास भेजा जाए, बट ऐसा नहीं हुआ और बिल्स अब पास हो चुके हैं। तो अब हुआ क्या है, वो आठ मेंबर्स जो वाइस चेयरमैन की सीट के पास आए थे, आरोप यह है कि उन्होंने वाइस चेयरमैन के पास जो माइक लगे थे उनको उखाड़ दिया और एक प्रकार से मार्शल्स के साथ भी बदतमीजी की गई। तो अगले दिन यानी मंडे को उन आठ मेंबर्स को हाउस से सस्पेंड कर दिया गया बाकी बचे हुए सेशन के लिए। अब वो आठ जो मेंबर्स हैं वो धरने पर हैं। आर्टिकल में ये कहा जाता है, देखो ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि हाउस को अच्छे से चलाना, और जो हाउस के रूल्स हैं वो तो सैक्रोसैंक्ट हैं, उनको तो फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। रूल्स ये कहते हैं अगर एक भी मेंबर डिमांड करता है कि ऑटोमेटिक वॉइस रिकॉर्डर की सहायता से वोटिंग होनी चाहिए तो वोटिंग होनी चाहिए थी।
हाउस में डिसऑर्डर होना कोई नई बात नहीं है, शोरगुल काफी बार होता है हाउस में, बट ये अपने आप में पहली बार हुआ है कि मेंबर्स ने डिमांड किया हो कि ऑटोमेटिक वॉइस रिकॉर्डर की सहायता से वोटिंग करवाई जाए, लेकिन वोटिंग नहीं हुई हो। देखो, ये जो रूल्स हैं उनको फॉलो किया जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हाउस के कंडक्टिंग में, और ये चेयरमैन, स्पीकर या फिर सरकार की बेनेवलेंस पे डिपेंड नहीं कर सकता कि हाँ उनकी मर्जी हो तब तो ऑटोमेटिक वॉइस रिकॉर्डर की सहायता से वोट करवा दिया जाए, और जब मर्जी चाहे जब ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर की सहायता से वोट करवा दिया जाए, उनकी मर्जी पे नहीं डिपेंड करना चाहिए। अब लास्ट में राज्यसभा के बारे में कुछ कंसर्न्स बताए जाते हैं। वैसे तो देखो पार्लियामेंट जो है वो एक डेलिबरेटिव फोरम है, यहाँ पर चर्चा होनी चाहिए, डिबेट होनी चाहिए, बट डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए, प्रोटेस्ट के लिए पार्लियामेंट का इस्तेमाल किया जाता है, और अपोजिशन भी बहुत बार वॉकआउट कर देते हैं या फिर शोर शराबा करते हैं, मतलब डिस्कशन होने ही नहीं देते। ये कोई तरीका नहीं है अपने कंसर्न्स को रेज करना, रेज करने का, मतलब शोर शराबे की सहायता से हो हल्ला करके आप कंसर्न्स अपने नहीं रेज कर सकते, डिस्कशन के लिए है ये फोरम। काफ़ी बार ये होता है कि कई बिल्स को मनी बिल के तौर पे पास कर दिया जाता है, तो इससे जो राज्यसभा की सिग्निफिकेंस है वो कम होती है। सोच के देखिए, अगर कोई बिल मनी बिल के तौर पे पास कर दिया जाता है, मनी बिल को आपको पता है राज्यसभा में पास करने की आवश्यकता नहीं होती है, तो फिर राज्यसभा की पावर तो कर्टेल हो गई ना, कम हो गई ना। तो इन सब चीज़ों के बाद क्या हुआ कि उपसभापति जब वो सीट पर थे, ये सारा हंगामा हुआ, तो उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पास किया गया, जिसे रिजेक्ट कर दिया गया चेयरमैन के द्वारा, क्योंकि टेक्निकल कमियां थी उस नो कॉन्फिडेंस मोशन में, इसलिए वेंकैया नायडू जो चेयरमैन हैं उन्होंने उपसभापति के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन को रिजेक्ट कर दिया। अब अपोजिशन ने पिटीशन फाइल की है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के पास कि इन दो बिल्स को एसेंट ना दी जाए, क्योंकि प्रोसीजर्स में कमी थी, प्रॉपर प्रोसीजर्स को नहीं फॉलो किया गया इन बिल को पास करने में। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया पॉइंट ऑफ ऑर्डर से संबंधित। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल अब्राहम अकॉर्ड की इंडिया के ऊपर इंप्लीकेशन से संबंधित है। नेक्स्ट आर्टिकल अब्राहम अकॉर्ड से संबंधित है। अब्राहम अकॉर्ड का इंडिया के इंटरेस्ट पर क्या फर्क पड़ेगा, इससे संबंधित ये आर्टिकल है। अब्राहम अकॉर्ड है क्या? देखो, इजराइल के साथ यूएई और बहरीन ने रिश्तों को जो नॉर्मलाइज किया है, यही है अब्राहम अकॉर्ड। ये कहाँ पर साइन हुआ? ये यूएसए में व्हाइट हाउस में साइन हुआ। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। महेश सचदेव के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। तो इंपैक्ट की अगर हम बात करें सबसे पहले बात करते हैं मिडिल ईस्ट की, उसके बाद मेन जो थीम है कि इंडिया पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो डिस्कस करेंगे। देखो, क्या मिडिल ईस्ट में पीस इस्टेब्लिश होगी इस अकॉर्ड के बाद? देखो, यूएई, बहरीन, इनका पहले भी कोई सीधा सीधा डिस्प्यूट नहीं था इसराइल के साथ, क्योंकि ये देश अरब यूनिटी में विश्वास रखते हैं और अरब यूनिटी ये कहती है कि पैलेस्टीन और इसराइल के बीच जो डिस्प्यूट है इसका सॉल्यूशन टू स्टेट्स की फॉर्म में निकलना चाहिए, मतलब पैलेस्टीन के लिए अलग से देश और इसराइल के लिए अलग से देश। लेकिन अभी तक ये सॉल्यूशन निकला नहीं है, इसी वजह से रिश्ते नॉर्मलाइज नहीं थे इन अरब कंट्रीज़ के इसराइल के साथ। और ये जो कंट्रीज़ हैं यूएई और बहरीन, ये रिलेटिवली मॉडर्न सोसाइटी हैं, तो इसलिए इन देशों में ज़्यादा विरोध भी नहीं हुआ कि आपने इसराइल के साथ रिश्ते क्यों इम्प्रूव किए, जबकि विरोध बाकी अरब देशों में थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा। मैं आपको देखो एग्जाम्पल देता हूं। देखो, इस सरकार में तो हालात चेंज हुए हैं, यूपीए की सरकार के दौरान या फिर उससे भी पहले कोई भी हमारे देश का प्रधानमंत्री इजराइल की यात्रा पर नहीं गया था, क्योंकि डर लगता था कहीं हमारे देश के जो मुस्लिम्स हैं वो नाराज ना हो जाएं कि आपने पैलेस्टीन के काज को इग्नोर कर दिया। तब तक ये सोचा भी नहीं जा सकता था कि यूएई और बहरीन ये देश इजराइल के साथ रिश्तों को नॉर्मलाइज करेंगे, क्योंकि इंडिया ने ही इतने ज़्यादा रिश्ते मजबूत नहीं किए थे इसराइल के साथ। हालांकि देखो उन्नीस सौ बानवे के बाद हमने डिप्लोमेटिक रिलेशंस इसराइल के साथ इस्टेब्लिश किए और बैक चैनल्स के थ्रू रिश्ते मजबूत होते ही गए, लेकिन दिखाना इंडिया ने अब स्टार्ट किया है। तो आप इस चीज़ की अहमियत समझ सकते हो कि यूएई और बहरीन तो अरब कंट्रीज़ हैं, ये तो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, इन्होंने इसराइल के साथ रिश्तों को नॉर्मलाइज किया है, फिर भी इन देशों के अंदर ज़्यादा विरोध हुआ नहीं है क्योंकि ये रिलेटिवली मॉडर्न कंट्रीज हैं। बट ईरान या फिर टर्की, इन देशों ने विरोध किया है, जैसा हमने पहले भी डिस्कस किया था। तो मिडिल ईस्ट में हो क्या सकता है, खास करके जो साउदर्न गल्फ है, साउदर्न गल्फ में येमेन आता है, येमेन में ऑलरेडी सिविल वार चल रहा है, तो ये सिविल वार और भी ज़्यादा पुख्ता हो सकता है। मतलब जो रेडिकलिस्ट हैं वो और ज़्यादा विरोध कर सकते हैं इसराइल का, यूएई का, बहरीन का, इन देशों का, और उनको सपोर्ट किया जा सकता है ईरान के द्वारा। तो इस वजह से खास करके जो शिया डोमिनेटेड इलाके हैं वहां पे कंफ्लिक्ट इंक्रीज हो सकता है। अब बात करें जो आर्टिकल की मेन थीम है, इंडिया पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। देखो, इससे पहले इजिप्ट और जॉर्डन, इन दो देशों ने इसराइल के साथ रिश्तों को नॉर्मलाइज किया था, बट इंडिया पर खास फर्क नहीं पड़ा था क्योंकि इजिप्ट और जॉर्डन के साथ हमारे रिश्ते वैसे भी इतने ज़्यादा मजबूत नहीं हैं, मतलब ख़राब नहीं है लेकिन यूं नहीं कह सकते कि मजबूत हैं। बट यूएई के साथ तो हमारे रिश्ते काफ़ी अच्छे हैं।
गल्फ में हमारा इंडियन डायस्पोरा बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग है, ऑलमोस्ट 80 लाख जो लोग हैं वो गल्फ कंट्रीज़ में रह के काम कर रहे हैं। एनुअल बेसिस पर 50 बिलियन डॉलर्स की रेमिटेंस भेजते हैं। ट्रेड काफ़ी ज़्यादा होता है इंडिया का गल्फ कंट्रीज़ के साथ, एनुअली 150 बिलियन डॉलर्स हैं। दो तिहाई हम हाइड्रोकार्बन्स जो हैं गल्फ कंट्रीज से इंपोर्ट करते हैं। गल्फ कंट्रीज से मेजर इन्वेस्टमेंट भी है इंडिया में। तो मतलब इन देशों के साथ हमारे रिश्ते काफ़ी मजबूत हैं गल्फ कंट्रीज के साथ। तो फिर क्या फ़र्क पड़ेगा इसराइल के साथ अगर रिलेशंस नॉर्मलाइज हुए हैं यूएई बहरीन के? देखो फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि अभी इंडिया बहुत सी चीज़ें एक्सपोर्ट करता है यूएई को, बहरीन को। और बात यहाँ पर सिर्फ यूएई बहरीन की नहीं है, धीरे धीरे बाकी अरब कंट्रीज भी अब रिश्ते नॉर्मलाइज कर सकते हैं इसराइल के साथ। तो सीधी सीधा सा लॉजिक है, देखो इसराइल और यूएई में इंडिया बहुत सी चीज़ें एक्सपोर्ट करता है। अब चूंकि इन देशों ने भी इसराइल के साथ रिश्तों को नॉर्मलाइज कर लिया है, इसराइल भी इन देशों को बहुत सी चीज़ें एक्सपोर्ट करने लगेगा। इसराइल काफ़ी स्ट्रोंग है बहुत से स्फीयर्स में, जैसे defence, security, surveillance equipments, arid farming, solar power, horticulture products, hitech gem jewellery, pharmaceuticals, इन सब प्रोडक्ट्स के मामले में इसराइल काफ़ी स्ट्रोंग है। मतलब इसराइल की स्ट्रेंथ है ये सब प्रोडक्ट्स हैं। तो अब इसराइल इन सब चीज़ों को एक्सपोर्ट अगर करेगा यूएई, बहरीन और दूसरे अरब कंट्रीज में, तो इंडिया से एक्सपोर्ट कम हो जाएगा। ये इंडिया पर इंपैक्ट पड़ सकता है। इवन देखो अगर मैन पावर की बात करें, जैसा हमने डिस्कस किया, गल्फ कंट्रीज में पचास नहीं अस्सी मिलियन, एटी मिलियन जो इंडियन डायस्पोरा, एटी मिलियन नहीं एट मिलियन, एट मिलियन यानी अस्सी लाख, अस्सी लाख जो लोग हैं वो अभी गल्फ कंट्रीज में रहते हैं। अब चूंकि देखो इसराइल और बहरीन रिश्तों को नॉर्मलाइज करेंगे तो इसराइल से भी बहुत सारी स्किल्ड और सेमी स्किल्ड जो मैन पावर है वो गल्फ कंट्रीज में आएंगी। तो मतलब इंडियन डायस्पोरा के लोगों को आसानी से जॉब नहीं मिलेगी। ये तो थोड़ी एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो गई यूं कहना कि आसानी से जॉब नहीं मिलेगी, क्योंकि हमारे देश की पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है और जितने हमारे लोग अभी गल्फ कंट्रीज़ में काम कर रहे हैं अस्सी लाख, उतनी तो इसराइल की टोटल पॉपुलेशन है। इसराइल की टोटल पॉपुलेशन कितनी है? शायद एक करोड़ के आसपास है ना, मतलब चेक करना पड़ेगा, जितना मुझे याद है इतनी ही है। तो बट बट आएंगे इसराइल के लोग भी जो सेमी स्किल्ड या फिर स्किल्ड मैन पावर हैं वो गल्फ कंट्रीज में आएंगे, तो रिलेटिवली थोड़ा सा तो फर्क पड़ेगा इंडिया पे, ज़्यादा नहीं पड़ेगा लेकिन थोड़ा सा तो पड़ेगा। और इसराइल के पास एडवांटेज ये है कि इसराइल में ये जो सेफर्डिम या फिर मिजराहिम कम्युनिटी के जो लोग हैं ये अरबिक लैंग्वेज बोलते हैं, जबकि इंडियन डायस्पोरा के लोग वहां पर काम करने के लिए जाते हैं वो अरबिक लैंग्वेज नहीं बोलते हैं। इसके अलावा इसराइल को देखो एक स्टार्टअप नेशन के रूप में जाना जाता है और इसराइल के जो स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर्स हैं वो आसानी से एडजस्ट हो सकते हैं यूएई के इन्वायरमेंट में दुबई आपको पता है फाइनेंशियल हब है दुनिया का, मतलब उन सिटीज़ में माना जाता है दुबई जहाँ पे बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होती हैं। तो बहुत से इसराइल के एंटरप्रेन्योर्स यहाँ पर बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसके अलावा देखो इंडियंस जो हैं उनका दूसरे मामलों में भी काफ़ी ज़्यादा रोल है। जैसे फॉर एग्जांपल दुबई के रियल एस्टेट में काफ़ी इंडियंस ने अपने इन्वेस्ट करके रखा है दुबई में, ज़मीनें वहाँ पे खरीद के रखी हैं। टूरिज्म, सर्विस सेक्टर ये तो वैसे कोविड नाइन्टीन के बाद ठंडा पड़ा है, बट इन्वेस्टमेंट जो है पहले जो अरब कंट्रीज़ इंडिया में कर रहे थे थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट वो इसराइल में भी कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये सब पॉइंट्स हमने डिस्कस किए, इनके बेस पे कहा जाता है कि इंडिया पर थोड़ा सा तो इम्पैक्ट पड़ सकता है, इसलिए इंडिया को पहले से तैयार रहना चाहिए और अपनी जो एंगेजमेंट है अरब कंट्रीज़ के साथ वो स्ट्रोंग रखनी चाहिए। फ़ायदा भी होगा। हालांकि पहले देखो इंडिया को दिक्कत आती थी, इसराइल के साथ इंडिया के रिश्ते अच्छे थे, गल्फ कंट्रीज़ के साथ भी अच्छे थे, बट गल्फ कंट्रीज़ और इसराइल के रिश्ते अच्छे नहीं थे, तो दोनों के बीच में बैलेंस इस्टेब्लिश करने में इंडिया को दिक्कत आती थी। बट अब इन दोनों के रिश्ते धीरे धीरे इंप्रूव होंगे तो इंडिया को टाइट रोप पर चलने की आवश्यकता नहीं होगी, थोड़ा तो इंडिया को फायदा भी होगा। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया। अब्राहम अकॉर्ड का क्या असर पड़ेगा इंडिया पर। अब लास्ट में एथिक्स का एक छोटा सा पोर्शन हम देखते हैं। स्टार्ट करेंगे एथिक्स और रिलीजन के बीच क्या रिलेशनशिप है। पहले हम समझने की कोशिश करते हैं दोनों को बराबर में रखकर, उसके बाद हम कॉन्फ्लिक्ट के बारे में जानेंगे, एथिक्स और रिलीजन के बीच कब कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है, सिमिलरिटीज़ क्या हैं और डिफरेंसेस क्या हैं। रिलीजन देखो फेथ पर आधारित होता है, विश्वास पर आधारित होता है। जैसे हिंदुइज्म में मूर्ति पूजा की जाती है, दूसरे धर्मों में भी भगवान के प्रति श्रद्धा अर्पित करने के लिए, वर्शिपिंग के लिए अलग-अलग रिचुअल्स हैं। इनके पीछे देखो कोई लॉजिक नहीं निकलता, ये विश्वास के ऊपर है। मूर्ति में भगवान निवास करते हैं या फिर नहीं करते हैं, आप यहाँ पर लॉजिक नहीं लगा सकते। और भी जैसे काफ़ी सारे रीति रिवाज ऐसे होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ विश्वास पर आधारित होते हैं, बिलीफ पर आधारित होते हैं, रीजनिंग नहीं होती, लॉजिक नहीं होता। लेकिन दूसरी तरफ एथिक्स जो होते हैं वो रीजनिंग पे आधारित होते हैं, लॉजिक पे आधारित होते हैं। लॉजिक हालांकि देखो गलत भी हो सकता है, लेकिन एटलीस्ट लॉजिक दिया जाता है कि इस चीज़ के पीछे ये लॉजिक है। उसके बाद दूसरा डिफरेंस ये है, आप देखो इस्टाब्लिश्ड स्टैंडर्ड्स के आधार पर एथिक्स को या तो एक्सेप्ट कर सकते हो या फिर रिजेक्ट कर सकते हो, लेकिन आप फेथ को यानी रिलीजन को रिजेक्ट नहीं कर सकते। कम स्कोप है रिलीजन को एक्सेप्ट करने का। नेक्स्ट, एथिक्स का जो आधार है वो है विजडम, माइंड यानी बुद्धिमत्ता, लेकिन रिलीजन का आधार है आत्मा, हार्ट।
हमारा दिल कहता है, हमारी आत्मा कहती है, तभी हम भगवान की पूजा करते हैं। अदरवाइज भगवान को किसी ने देखा थोड़ी है। तो आवाज़ आती है आत्मा से, हार्ट से, जबकि एथिक्स का आधार है बुद्धिमत्ता। लॉजिक कहाँ से लगता है? लॉजिक लगता है माइंड से। तो ये हमने काइंड ऑफ दोनों को समझा, पैरेलल रख के एथिक्स क्या है और रिलीजन क्या है, किस प्रकार से जो रिलीजन है वो एथिक्स से अलग है। अब देखो रिलीजन के बारे में कुछ थोड़ा और डिटेल से डिस्कस करते हैं। जैसा हमने डिस्कस किया, रिलीजन जो होता है वो विश्वास पे आधारित होता है, फेथ पे आधारित होता है। हमारे सोसाइटी में कई सारे फेथ हैं जो कि अलग-अलग बेसिक वैल्यूज़ पर आधारित हैं, अलग-अलग बेसिक वैल्यूज़ को प्रोपगेट करते हैं। जैसे क्रिश्चियनिटी की बात करें, फॉरगिवनेस, लव, केयर, कंपैशन, इन सब वैल्यूज़ को प्रमोट किया जाता है क्रिश्चियनिटी के द्वारा। बुद्धिज्म के द्वारा प्रमोट किया जाता है non greediness, middle path, self sacrifice, social ethics. Jainism के द्वारा प्रमोट किया जाता है non violence, peace, right faith, right knowledge, right conduct. इनके बारे में आपने पढ़ा होगा हिस्ट्री में, जैनिज्म बुद्धिज्म काफ़ी डिटेल से, अगर नहीं पढ़ा हो तो पढ़ लेना, क्योंकि प्रीलिम में ऑलमोस्ट हर एक साल या फिर दो तीन साल में एक क्वेश्चन जरूर आता है बुद्धिज्म पर, जैनिज्म में। और जो भक्ति मूवमेंट और सूफी मूवमेंट है उनको भी ध्यान से पढ़ लीजिएगा। भक्ति मूवमेंट और सूफी मूवमेंट के जो प्रोपगेटर्स हैं, फॉर एग्जाम्पल कबीर, नानक, मीराबाई, इन सब पर भी यूपीएससी क्वेश्चन पूछ लेती हैं। जैसे इस बार चैतन्य महाप्रभु पर क्वेश्चन पूछ लिया गया था मेंस में। इस्लाम में हम बात करें तो इक्वालिटी की वैल्यू पर फोकस किया जाता है। हिंदुइज्म में इंक्लूसिवनेस, प्लूरलिटी, ट्रूथ, निष्काम कर्म, मतलब कर्म करो फल की इच्छा मत करो, ऐसा बोला गया है गीता में, भगवत गीता में। सेक्रीफाइस, ये सब वैल्यूज हैं, अलग-अलग फेथ में अलग-अलग वैल्यूज पे फोकस किया जाता है। हिंदुइज्म की हम थोड़ा और ज़्यादा डिटेल से बात करें, जैसे वेदों में कहा गया है ह्यूमन लाइफ का जो एम है वो है गुड ह्यूमन बनना। जैसे वेदों में एक पुरुषार्थ थ्योरी की बात की गई है कि ह्यूमन बीइंग का लाइफ में चार गोल्स को अटेन करना है। कौन से चार गोल्स? अर्थ, काम, मोक्ष, चौथा है धर्म। तो इन चार गोल्स को अटेन करना लक्ष्य होना चाहिए ह्यूमन बीइंग का, ये बोला गया है वेदों में। ये पुरुषार्थ थ्योरी है, अगर यूपीएससी पूछती है। उपनिषद में बात की गई है ट्रूथ की, धर्म की, कर्म की, सत्यमेव जयते, इसके बारे में यूपीएससी ने प्री में क्वेश्चन पूछा था। गीता में बोला गया है निस्वार्थ भावना से अपनी ड्यूटी कीजिए और फल की चिंता मत कीजिए। हिंदुइज्म के महाभारत में बोला गया है जैसा व्यवहार आप दूसरों से एक्सपेक्ट करते हो वैसा ही व्यवहार आप दूसरों से कीजिए। रामायण में बोला गया है हमेशा सच के साथ रहो। राम राज्य यानी गुड गवर्नेंस देखने को मिलती है रामायण में। और एक बात जो बार बार बोली बोली जाती है कि रघुकुल रीत सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन ना जाए। आप किसी से वादा करते हो तो उस वादे को निभाओ। ये छोटी छोटी बातें हैं, कहीं ना कहीं काम आ जाती हैं। उसके बाद कुछ सिमिलरिटीज़ भी हैं, समानताएं भी हैं एथिक्स और रिलीजन के बीच। जैसे देखो, दोनों एथिक्स और रिलीजन फोकस करते हैं ह्यूमन कंडक्ट पर। दोनों एक ही बात बोलते हैं, ह्यूमन लाइफ का मेन एम है अच्छा इंसान बनना, ना कि संसारिक चीज़ों को इकट्ठा करना। नेक्स्ट, एथिक्स देखो बहुत बार ह्यूमन रिलीजियस प्रिंसिपल्स पर आधारित होते हैं। जैसे इंडिया में काफ़ी सारे धर्मों ने जन्म लिया, जैनिज्म, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, इन सब का ओरिजिन इंडिया में है। तो इन सब धर्मों के जो प्रिंसिपल्स हैं उन्होंने एथिक्स की शकल ले ली है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, truth, non violence, inclusive society, ये अलग अलग धर्मों के प्रिंसिपल्स हैं। वैसे देखो ऐसा नहीं है कि कोई धर्म वायलेंस सिखाता है, लेकिन नॉन वायलेंस का ज़्यादा फोकस है जैनिज्म में। उसी प्रकार से इंक्लूसिव सोसाइटी का ज़्यादा फोकस है हिंदुइज्म, ट्रूथ का ज़्यादा फोकस है हिंदुइज्म में। तो ये जो प्रिंसिपल्स हैं वैसे तो देखो धर्मों से संबंधित हैं, लेकिन चूंकि इंडिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन हिंदुओं की है तो ये जो प्रिंसिपल्स हैं वो सोसाइटी में भी इस्टाब्लिश्ड हैं। कहने का एसेंस क्या हुआ यहाँ पर? कहने का एसेंस ये हुआ कि रिलीजियस प्रिंसिपल्स के आधार पर सोसाइटी में एथिक्स इमर्ज होके आते हैं। हमेशा ऐसा नहीं होता, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है। आगे हम डिस्कस करेंगे, जैसे कंफ्लिक्ट भी देखने को मिलता है एथिक्स और रिलीजन के बीच। मैं आपको सिंपल एग्जांपल देता हूं। हाजी अली दरगाह में वुमन की एंट्री को रोका जा रहा है। सोसाइटी आगे बढ़ गई है, लिबरल वैल्यूज को अब एक्सेप्ट किया जाता है समाज में, लेकिन रिलीजन पीछे रह गया है, इसलिए दोनों के बीच कंफ्लिक्ट देखने को मिलता है। ये हम आगे डिस्कस करेंगे जब कंफ्लिक्ट की बात करेंगे। अभी फिलहाल सिमिलरिटीज की हम बात कर रहे हैं। देखो दोनों रिलीजन और एथिक्स ह्यूमन बींग्स के लिए एम रखते हैं, ऑब्जेक्टिव्स रखते हैं और तरीका भी बताते हैं कि उन एम्स को, उन ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव्स को कौन से तरीके की सहायता से प्राप्त किया जा सकता है, यानी राइट पाथ कौन सा है। जैसे देखो रिलीजन में आपको पता है मीन पर फोकस किया जाता है भगवत गीता के द्वारा। भगवत गीता में क्या कहा गया है कि आप सिर्फ कर्म पर फोकस करो, फल की चिंता मत करो। इसी प्रकार से अलग अलग धर्मों में निर्वाणा की बात की गई है। निर्वाणा जो कि एक एंड है।
कहा यह जाता है कि सिर्फ आप ये देखिए कि जीवन में मुक्ति कैसे मिल सकती है, मोक्ष कैसे प्राप्त हो सकता है, मीन्स मत देखिए। उसी प्रकार से एथिक्स में भी अलग-अलग मीन्स और एंड्स पर फोकस करने वाली थ्योरीज हैं। जैसे कांत कहते हैं एक्शन अच्छा होना चाहिए, मीन्स अच्छा होना चाहिए, रिजल्ट चाहे कुछ भी निकले। गांधी भी यही कहते हैं मीन्स और एंड्स में कंटिन्यूटी होनी चाहिए। और एंड्स पर फोकस करने वाली थ्योरी को भी हमने डिस्कस किया था, टीलियोलॉजी। एरिस्टोटल भी यही बोलते हैं एजेंट अच्छा होना चाहिए, एक्शन अपने आप ही अच्छा हो जाएगा। तो ये चार सिमिलरिटीज आप लिख दीजिएगा अगर यूपीएससी पूछती है सिमिलरिटीज क्या है एथिक्स और रिलीजन के बीच। अब हम कंफ्लिक्ट की बात करते हैं, एथिक्स और रिलीजन के बीच कंफ्लिक्ट कैसे देखने को मिलता है, एग्जाम्पल्स भी देखेंगे और क्यों देखने को मिलता है। जब देखो एथिक्स को धर्म के ऊपर इंपोज किया जाता है और रिलीजन को एथिक्स के ऊपर इंपोज किया जाता है, तब टेंशन और कंफ्लिक्ट देखने को मिलता है रिलीजन में और एथिक्स के बीच में। जैसे सबरीमाला टेम्पल एंट्री केस देख लीजिए, 10 वर्ष से 50 साल के बीच की जो महिलाएं हैं उनको नहीं एंटर करने दिया जाता सबरीमाला टेम्पल में। रिलीजन की अलग से थ्योरी है, भगवान अयप्पा जो हैं जिनका वो मंदिर है उन्होंने ब्रह्मचर्य अपना के रखा है, इसलिए ये लॉजिक दिया जाता है। जबकि आपको पता है वैल्यूज़ अब हमें नहीं अलाउ करती कि इस प्रकार की जो सिचुएशन है कि वुमेन्स को ना एंटर करने दिया जाए, डिस्क्रिमिनेशन किया जाए महिलाओं के साथ सिर्फ इसलिए कि वो महिलाएं हैं। तो ये वैल्यूज़ आज के समय में सर्वाइव करना इन वैल्यूज़ का मुश्किल है। तो यहाँ पे कंफ्लिक्ट देखने को मिलता है। इवन देखो रिलीजन को इम्पोज किया गया था मेडिवल टाइम में भी। उस समय वेस्टर्न सोसाइटी में मेडिवल ईरा में यानी मध्यकालीन ईरा में पोप का रूल हुआ करता था, लेकिन सोसाइटी मॉडर्नाइज हो चुकी थी, मोरल लिबरल वैल्यूज इमर्ज होके आई थी, धीरे धीरे आ रही थी मेडिवल ईरा में। तो कंफ्लिक्ट देखने को मिला था रिलीजन के बीच और एथिक्स के बीच। इवन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को जब एडोप्ट किया गया था तो बहुत से लोगों ने बोला था कि हिंदू राष्ट्र इस्टाब्लिश किया जाए, लेकिन हमारे देश के संविधान में सेकुलर वैल्यूज़ को एडोप्ट किया गया। हालांकि सेकुलरिज्म वर्ड बाद में आया, लेकिन जैसा हम डिस्कस कर चुके हैं जब हमने सोसाइटी में सेकुलरिज्म को डिस्कस किया था, बहुत से राइट्स ऐसे हैं जो ऑटोमेटिकली हमारे संविधान को सेकुलर बनाते हैं, हमारे देश को सेकुलर बनाते हैं, जैसे आर्टिकल 25, 26, 23, 28 और राइट टू इक्वालिटी वाले फंडामेंटल राइट्स हैं। तो इस प्रकार से हमने बात की कैसे एथिक्स और रिलीजन के बीच कंफ्लिक्ट देखने को मिलता है। लेकिन यूपीएससी देखो क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछ सकती है कि ये कंफ्लिक्ट होता क्यों है। कंफ्लिक्ट देखो होता है एक तो एब्सेंस ऑफ रैशनल थिंकिंग की वजह से, सोसाइटी में जो लोग हैं वो रैशनली नहीं सोचते, तो इस वजह से कंफ्लिक्ट देखने को मिलता है। दूसरा, धर्म काफ़ी बार पिछड़ जाता है, मतलब आउटडेट हो जाता है धर्म यानी रिलीजन, लेकिन फेथ को कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता। जैसे जो विभिन्न धर्म हैं वो समय के अनुसार अपने आप को अपडेट नहीं कर पाते, लेकिन एथिक्स समय के अनुसार अपडेट होते जाते हैं। लेकिन कोई यूं कह नहीं सकता कि फेथ गलत है, रिलीजन को कोई गलत बता नहीं सकता। तो ये भी एक रीज़न है, कंफ्लिक्ट देखने को मिलता है रिलीजन के बीच और एथिक्स के बीच। लेकिन आप इसका सॉल्यूशन ये दे सकते हो, देखो ये बात सही है कि फेथ को क्वेश्चन नहीं किया जा सकता, कोई यूं नहीं कह सकता इस्लाम गलत है, हिंदुइज्म गलत है, जैनिज्म गलत है, बुद्धिज्म गलत है, कोई नहीं कह सकता। लेकिन सभी धर्मों में कुछ ना कुछ जो रिचुअल्स हैं उन पर जरूर सवालिया चिन्ह लगाया जा सकता है। समय के अनुसार कुछ कुछ जो रिचुअल्स हैं जिसमें अंधविश्वास है उनको अवॉइड करना जरूरी है, तभी सोसाइटी में स्टेबिलिटी लाई जा सकती है, रिफॉर्म्स लाए जा सकते हैं और पीसफुल लाइफ मैन व्यतीत कर सकता है। अगर सॉल्यूशंस की हम बात करें, एक तो देखो हमें लीडर्स चाहिए स्वामी विवेकानंद की तरह। स्वामी विवेकानंद कहा करते थे, मुझे सबसे लास्ट में निर्वाण चाहिए क्योंकि मैं मैन की सर्विस के लिए अपना जीवन समर्पित करना चाहता हूं, क्योंकि मैन की सर्विस जो है वो भगवान की सर्विस है, हर जीवा में शिवा है। इस प्रकार की बात स्वामी विवेकानंद कहा करते थे। लेकिन उनके जैसे लीडर्स की आज के समय में कमी है, जो कि सोसाइटी में एक अच्छा लेसन जनता तक पहुंचा सकें। दूसरा सॉल्यूशन ये हो सकता है, स्टेट जो है वो हमेशा न्यूट्रल रहे। स्टेट जब किसी एक पर्टिकुलर धर्म का साथ देने लगता है तब भी सोसाइटी में जो कन्फ्लिक्ट है एथिक्स के बीच और रिलीजन के बीच और ज़्यादा बढ़ जाता है। स्टेट को न्यूट्रल भूमिका निभानी चाहिए और रिलीजन जो है वो लार्जली प्राइवेट अफेयर ही होना चाहिए। आप रिलीजन को इस प्रकार से प्रैक्टिस मत करो कि दूसरे लोग जो हैं वो तकलीफ में आए। अगर दूसरे लोग तकलीफ में आते हैं तो भी सोसाइटी में इंस्टेबिलिटी आती है, एथिक्स और लॉ के बीच सीधा सीधा कंफ्लिक्ट देखने को मिलता है। हमें राजा राम मोहन राय जैसे लीडर्स भी चाहिए। इस प्रकार से हमने डिटेल से डिस्कस कर लिया एथिक्स और रिलीजन के बीच क्या रिलेशनशिप है।